G-7 देशों के प्राइस कैप पर भारत का तगड़ा वार। भारत के धांसू फैसले पर खुशी के मारे उछला रूस। दोस्त रूस के लिए दर्जनों देशों से भिड़ गया भारत। भारत के इस एक्शन का रूस को भी नहीं था अंदाजा। अब दोस्त रूस दे सकता है भारत को नए योद्धा का सरप्राइज। दोस्तों, वैसे तो संकट में फंसे रूस की भारत मदद लगातार कर ही रहा है और अमेरिका और तमाम तरह के पश्चिमी देशों के प्रतिबंधों की चेतावनी के बाद भी भारत रूस से लगातार क्रूड ऑयल खरीद रहा है, जिससे रूस की अर्थव्यवस्था बर्बाद होने से बच रही है। यूं मान लीजिए कि रूस के खिलाफ तमाम तरह के अमेरिकी प्रतिबंधों के खिलाफ भारत रूस की ढाल बना हुआ है और उसे आर्थिक रूप से कमजोर नहीं होने दे रहा है और ये कई महीनों से चल रहा है। लेकिन दोस्तों, क्रूड ऑयल को लेकर असली जंग तो अब शुरू हुई है, जब G-7 देशों यानी कि Canada, France, Germany, Italy, Japan, Britain और अमेरिका ने मिलकर रूस के खिलाफ सबसे कठोर कदम उठाने का फैसला किया। यानी कच्चे तेल को खरीद कर जहां भारत जैसे देश रूस को कमजोर नहीं होने दे रहे, इस कच्चे तेल के द्वारा ही रूस को बर्बाद करने का एक बेहुदा प्लान यानी ऑयल पर प्राइस कैप का फैसला लेकर सीधे सीधे शब्दों में विश्व के 7 देश भारत को उस फैसले के खिलाफ हो गए हैं जो भारत ने अपने दोस्त रूस को संकट से बचाने के लिए उठाया था। लेकिन दोस्तों, ये सारे देश शायद इस बात को भूल गए हैं कि जब ट्रंप कार्यकाल में अमेरिका और ईरान के परमाणु हथियारों को बनाने को लेकर पैदा हुए संकट में भारत खुद ईरान से लगातार तेल खरीदता रहा था बावजूद अमेरिकी धमकियों के, फिर रूस तो भारत का दोस्त है। दोस्तों, अब ऑयल प्राइस कैप का ये जो कदम रूस के खिलाफ लिया गया है, भारत ने इसका जो जवाब इन G-7 देशों को दिया है, उसे सुनकर ही रूस का दिल गार्डन गार्डन हो गया है और खुद रूस को भी भारत के ऐसे रुख की बिल्कुल भी आस नहीं थी। चलिए जानते हैं भारत ने रूस की मदद के लिए फिर से क्या ऐतिहासिक फैसला किया है, जिससे हो सकता है पूरे पश्चिमी देश भारत के खिलाफ हो जाएं। G-7 देशों के प्राइस कैप को भारत ने मारी लात। भारत के अंतिम फैसले पर खुशी से उछल पड़ा रूस। दोस्तों, रूस टेंशन में तो उस वक्त ही आ गया था जब G-7 देशों ने मिलकर रूस के खिलाफ प्राइस कैप लगाने का फैसला किया था, ताकि भारत जैसे देश अगर रूस से तेल खरीदे भी तो वो भारत तक पहुंच ही ना पाए और चाह कर भी भारत रूस द्वारा निर्धारित तेल की रेट का पेमेंट कर ही ना पाए। लेकिन दोस्तों, भारत ने बिना इन देशों की धमकियों की परवाह किए प्राइस कैप के फैसले को सिरे से नकार दिया और वो फैसला लिया जिसके साथ ही भारत और रूस की दोस्ती नए मुकाम पर पहुंच चुकी है।
एक ही झटके में। रूस भारत के उस फैसले से काफी खुश है जिसमें उसने G-7 देशों की तरफ से तेल की तय कीमत का विरोध किया है। जी हां, G-7 देशों के रूसी क्रूड ऑयल पर लगाए गए प्राइस कैप का भारत ने समर्थन नहीं किया है और उल्टा इसका विरोध किया है। भारत के फैसले से ही रूस काफी खुश नजर आ रहा है। एक तरह से जैसे उसने एक बड़ी जंग जीत ली है, क्योंकि अगर भारत इस प्राइस कैप को मान लेता तो भारत का ना तो नुकसान होता और ना ही फायदा, क्योंकि भारत तो वैसे ही सस्ता तेल रूस से खरीद रहा है। बल्कि भारत के समर्थन करने से प्राइस कैप और मजबूत हो जाता तो रूस के लिए काफी नुकसान देने वाला होता और बाकी देश जो फिलहाल रूस से भारत से ज्यादा रेट पर तेल खरीद रहे हैं वो भी फिर प्राइस कैप के हिसाब से ही रूस को कच्चे तेल का पेमेंट करते, जो काफी कम होता और रूस की अर्थव्यवस्था का बंटाधार हो जाता। लेकिन भारत ने ऐसा नहीं किया। रूस के उप प्रधानमंत्री अलेक्जेंडर नोवाक ने रूस में भारत के राजदूत पवन कपूर के साथ मुलाकात में एक बयान जारी कर फैसले पर खुशी जाहिर की। 3 दिसंबर को G-7 और यूरोपियन यूनियन इस बात पर रजामंद हुए थे कि रूस से आने वाले तेल को $60 प्रति बैरल के हिसाब से खरीदा जाएगा। सितंबर में G-7 देश इस बात पर रजामंद हुए थे कि रूस से आने वाले तेल की एक कीमत तय कर दी जाए, यानी एक बैरल तेल की कीमत $60, जो बहुत कम है। इस रेट पर रूस अगर तेल बेचने लगा तो एक तरह से फ्री में तेल बेचना हो जाएगा। जाहिर तौर पर रूस ने इस कीमत को खारिज कर दिया और पश्चिमी देशों को अंजाम भुगतने की चेतावनी दी। वहीं दोस्तों, भारत ने जिस तरह से रूस का दिल जीता है, जिस तरह से रूस ने भारत का शुक्रिया अदा किया है, वो ये दिखाता है कि जल्द ही भारत और रूस के बीच काफी कुछ नया होने वाला है। क्योंकि दोस्तों, रूस के लिए भारत ने G-7 देशों से एक तरह से दुश्मनी मोल ले ली है। हो सकता है कि खुन्नस में आया अमेरिका भारत पर प्रतिबंध लगा दे, लेकिन दोस्तों अमेरिका ने भारत के खिलाफ ऐसा किया तो भारत के पास भी उसकी कमजोरी है। उसकी एक ऐसी काट भारत के पास है जो भारत संकट के समय काम में ले सकता है। अमेरिका की भी कमजोरी जानता है भारत। भारत पर प्रतिबंध चाह कर भी नहीं लगा पाएगा अमेरिका। दोस्तों, आपका सवाल है कि जिस तरह से रूस के लिए भारत ने G-7 देशों से पंगा मोल ले लिया है और G-7 देश ही क्या बल्कि खाड़ी देश जो तेल का निर्यात करते हैं उनसे भी भारत ने प्राइस कैप का विरोध कर एक तरह से पंगा मोल लिया है। तो दोस्तों, भारत किसी के भी दबाव में नहीं आएगा और भारत वो सब करेगा जो देश हित में है, और यही अब किया है भारत ने। हाँ, अमेरिका खुन्नस में अगर भारत पर कई मोर्चों पर एक्शन लेता है, प्रतिबंध लगाता है, तो फिर ये उसके लिए ही घातक होगा, क्योंकि एक एरिया है हिंद प्रशांत क्षेत्र जिस पर चीन दबदबा कायम करना चाहता है। वहीं अमेरिका का रूस से भी खतरनाक दुश्मन है चीन, और अमेरिका जानता है कि बिना भारत की मदद लिए वो चीन का मुकाबला नहीं कर सकता है।
क्योंकि चीन से 9571 किलोमीटर दूर बैठा अमेरिका ये कभी नहीं जान पाएगा कि चीन किस एरिया पर हमला करने से टूट सकता है, चीन की कमजोरी क्या है, ये सब भारत जानता है। इसलिए चीन से भारत की दुश्मनी भी एक तरह से भारत का फायदा ही करवा रही है। और रूस जैसे दोस्त देश की मदद करने के लिए भारत जिस तरह से बेहतरीन कूटनीति का इस्तेमाल कर रहा है, वो रूस को भी हैरान कर रहा है। और दोस्तों, जिस तरह से रूस ने कच्चे तेल की भयंकर खरीद के बाद भारत को अपना Tu-160 bomber सौंपने का ऐलान कर दिया है, अब सुखोई 57 चेकमेट जैसे छठी के हवाई लड़ाके की तकनीक अगर रूस भारत को सौंपने लग जाए तो हैरान मत होइएगा, क्योंकि ऐसा हो सकता है आने वाले दिनों में। और इसका ग्रीन सिग्नल तो रूस पहले ही दे चुका है कि वो इसे सिर्फ भारत को ही देना चाहता है। हालांकि इस पर ऐलान होना बाकी है। खैर दोस्तों, इस संबंध में आपका क्या कहना है? क्या भारत ने जिस तरह से रूस की मदद की है वो सही है, और भारत इसको लेकर और क्या कदम उठा सकता है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।